नमस्कार, welcome back. मैं doctor Sushil Dubey, I am a homeopathic consultant और आज मैं आपके लिए लाया हूं दो ऐसी केस स्टडीज़ जिसके माध्यम से मैं आपको साइटिका केसेस को सॉल्व करने का Method समझा पाऊँ। साइटिका बेसिकली है क्या? साइटिका एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें असहाय दर्द होता है। ये दर्द पीठ के निचले हिस्से से शुरू होकर नीचे पैरों तक जाता है। साइटिका नाम आया है साइटिक नर्व से और इसी साइटिक नर्व में जब दर्द होता है तो इसे साइटिका कहते हैं। इसका दर्द बहुत ही पीड़ादायक होता है और अत्यंत गंभीर दर्द होता है, बिल्कुल बिजली की तरह। तो आइए देखते हैं in केस स्टडीज़ को जिससे हम कुछ सीख पाएँ। तो ये पहला केस स्टडी है साइटिका का, जिसमें एक पुरुष लगभग छाछठ वर्ष के, उन्होंने क्लिनिक में क्लिनिक में आए वो, और उनका जो कंप्लेन था वो था सीवियर बैक पेन, जो नीचे नीचे पैरों तक जाता था और पेन इतना तीव्र था कि वो खड़े भी नहीं हो सकते थे और चल भी नहीं सकते थे। ज़रा सा भी चलने पर उनको दर्द होना शुरू हो जाता था। दर्द जैसे बिजली जाती है वैसा दर्द होता था। उन्होंने ये भी बताया कि पैरों में झुंझुनी होती है, पैरों में सुन्नपन आ जाता है और दर्द काफ़ी तेज़ होता है। जब और ज़्यादा इंक्वायरी की गई तो उन्होंने बताया कि सर अगर गर्म कपड़े से या गर्म पानी से सेको तो राहत मिलती है। और ये जो इनकी तकलीफ़ है, ये जो साइटिका है, ये जब भी ठंडी का मौसम होगा तो उस वक्त ये ज़्यादा बढ़ जाता है। फिजिकल जनरल्स में इन्होंने बताया कि इन्हें ठंडी बर्दाश्त नहीं होती, प्यास लगती है, काफ़ी पानी पीते हैं और पर्सपिरेशन बहुत कम आता है। वर्जिश यानी एक्सरसाइज करने के बाद बहुत थोड़ा सा पसीना आता है। जब तक कोई ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं करेंगे तब तक पसीना आएगा ही नहीं। इस केस को हमने Phatak repertory से सॉल्व किया था। पहला Rubric जो हमने लिया वो था साइटिका, दूसरा Rubric जो हमने लिया था वो कोल्ड एग्रेवेट्स, तीसरा Rubric जो हमने लिया था स्वेट एब्सेंट, और चौथा Rubric जो था वो था warmth, warm application, covers etcetera ameliorate. इसके अंदर आप देख सकते हैं कि एक ही मेडिसिन आ रही है रस्टॉक्स, तो इनको रस्टॉक्स थर्टी बी डी दिया गया था for ten days. After ten days pain completely ख़त्म हो गया है, कोई पेन का कोई रिकरेंस नहीं आया है। केस अभी भी अंडर ट्रीटमेंट है, बट उनको वो साइटिका का पेन दोबारा नहीं आया है।
इसी तरीके का एक और केस है, इनको भी साइटिका का प्रॉब्लम था। ये पचपन वर्ष की महिला थी जिन्होंने क्लिनिक में प्रेजेंट किया इन कंप्लेंट्स के साथ कि पैर में बहुत तेज़ दर्द होता है। तो उस समय जो उन्होंने सिम्टम्स दिए उसके आधार पर आ, हमने रस्टॉक्स दिया, क्योंकि पहला हमारा केस में हमको बेनिफिट मिला था रस्टॉक्स से। फिर कोलोसिन भी ट्राई किया क्योंकि कोलोसिन एक अच्छी मेडिसिन है साइटिका के लिए, लेकिन कोई विशेष फ़र्क नज़र नहीं आया। और जब भी वो क्लिनिक में आई तो कोई क्लियर मोडालिटी मिल नहीं पा रही थी जिसके बेसिस पर हम प्रिस्क्राइब कर सकें। लेकिन हर बार उन्होंने एक सेंटेंस जो था वो उसको हर बार वो दोहराती थी, और ये था कि दर्द कभी इस पैर में होता है तो कभी दूसरे पैर में होता है। ये जो एक अकेला स्टेटमेंट था उनका कि दर्द कभी इस पैर में होता है और कभी उस पैर में, <clears throat> इस एक सेंटेंस ने उस केस को सॉल्व कर दिया। ये हमें Rubric मिला, extremities pain lower limbs sciatica alternating sides. आप देख सकते हैं सिंगल मेडिसिन है Lac Can. She received Lac Can thirty B D for ten days और फिर उसके बाद से अभी तक उनको कभी दर्द नहीं हुआ। केस आज भी चल रहा है और वो सैकलैक पर ही है। If you have any questions, please ask in the comment section below. Also let me know in the comment section below on what topics should I make videos that will be helpful for you. अब इस केस में हमें समझ में क्या आया? पहला कि जब भी इस तरह का कोई पैथोलॉजिकल केस हो तो हमें पहला तो जो चीफ कंप्लेंट है उनके मोडालिटीज़ पर हमको ध्यान देना है। जैसे इस साइटिका के अंदर पेन जो है वो बहुत ही चीफ कंप्लेंट आता है, तो पेन की जो मोडालिटीज़ हैं उस पर हमें फोकस करना है। और दूसरे केस में हमें ये समझ में आता है कि कैरेक्टर of पेन, उस पेन का कैरेक्टर कैसा है, किस तरीके से वो शिफ्टिंग है या एक ही जगह पर लोकलाइज्ड है। इस तरीके से हम कैरेक्टर of पेन और उस पेन की मोडालिटीज़ को अगर हम ध्यान में रखें तो हम इन केसेस को सॉल्व कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स को भी इस वीडियो को उन तक पहुंचाइए ताकि उन्हें एक इंस्पिरेशन मिले और ये उन्हें हेल्प करे होम्योपैथिक मेथड्स को लर्न करने में। धन्यवाद, thank you, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।